Drishti IAS के इनफोकस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीष। हाल ही में आपने देखा होगा कि myanmar से बहुत बड़ी संख्या में शरणार्थी भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में प्रवेश कर रहे हैं, खास तौर से mizoram और मणिपुर राज्य में। क्या है इसके कारण, इस पर संपूर्ण रूप से आज इनफोकस में हम चर्चा करेंगे। इनफोकस में आज हमारे टॉपिक का नाम होगा myanmar से क्यों हो रही है भारत में घुसपैठ। इस टॉपिक के अंतर्गत हमारे चर्चा के विभिन्न पक्ष होंगे। सबसे पहले हम उस खबर को जानने का प्रयास करेंगे जिसके अंतर्गत ये पूरा टॉपिक चर्चा में आ जाता है। फिर हम myanmar की सामान्य स्थिति को जानने का प्रयास करेंगे जिसके कारण भारत में ये शरणार्थियों का आगमन हो रहा है। फरवरी 2021 में myanmar में एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना घटी। myanmar में तख्ता पलट हुआ और उस तख्ता पलट के कारण वहां पर गृह युद्ध की स्थिति उत्पन्न हुई। ये गृह युद्ध की स्थिति ही वस्तुतः भारत में शरणार्थियों के आगमन के लिए प्रमुख रूप से जिम्मेदार है, इसलिए इस स्थिति को समझना बेहद आवश्यक है। इसके बाद इस गृह युद्ध की पूरी स्थिति पर myanmar के जो अलग-अलग नृजातीय संगठन हैं उनकी क्या प्रतिक्रिया रही है, जुंटा पर इसका क्या प्रभाव पड़ा है और अंतर्राष्ट्रीय प्रतिक्रिया इस मुद्दे पर क्या है, इसको भी जानने का प्रयास करेंगे। अंत में इस मुद्दे से संबंधित आपके लिए एक प्रश्न होगा और इस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। सबसे पहले देखते हैं कि यह खबर कहाँ से ली गई है। खबर द हिंदू न्यूज़पेपर से है और खबर है why are people fleeing Myanmar for Mizoram explain section से ये पूरा टॉपिक लिया गया है। और आप जो myanmar का सामान्य तौर से यहाँ नक्शा देख रहे हैं, ये भारत का उत्तर पूर्वी क्षेत्र है और ये myanmar है। myanmar का जो पश्चिम पूर्वी हिस्सा है, पूर्वी हिस्से में एक स्टेट पड़ता है जिसको हम Chin State के नाम से जानते हैं और Chin State की जो सीमा है वो भारत के mizoram राज्य से लगती है। भारत के mizoram राज्य में यहीं से एक्सोडस हो रहा है mizoram की तरफ और खास तौर से 13 नवंबर को myanmar की जो जुंटा आर्मी है, जुंटा का सामान्य मतलब क्या होता है? जुंटा का सामान्य मतलब है बलपूर्वक शासन करने वाला कोई भी समूह, सामान्य तौर से मिलिट्री समूह को माना जाता है। तो बलपूर्वक शासन करने वाले मिलिट्री समूह को सामान्य तौर से जुंटा के नाम से जाना जाता है। तो जुंटा का अर्थ आपने जान लिया। और एक और शब्द यूज होता है Tatmadaw जुंटा के संदर्भ में। Tatmadaw का बर्मीज भाषा में सीधा मतलब है सशस्त्र बल। वस्तुतः myanmar में ब्रिटिश शासन की स्थापना से पूर्व जो myanmar के मोनार्क की, वहां के राजा की रॉयल आर्म्ड फोर्सेस होती थी, उसके लिए Tatmadaw शब्द का प्रयोग होता था। और हाल ही में लगातार myanmar के जो सशस्त्र बल हैं, myanmar की जो आर्म्ड फोर्सेस है, उसके संदर्भ में जुंटा के साथ साथ Tatmadaw शब्द का भी इस्तेमाल किया जाता है।
तो Tatmadaw और अलग अलग विद्रोही संगठनों के बीच, नृजातीय समूहों के बीच जो संघर्ष छिड़ रहा है, उस संघर्ष का एक महत्वपूर्ण रूप ये Chin State में भी है। Chin National Army, Chin Defence Forces के अंतर्गत Chin National Army और Chin Defense Forces और जुंटा के बीच जो संघर्ष चल रहा है, इस संघर्ष के परिणाम स्वरूप ही तेरह नवंबर को लगभग पंद्रह सौ पंद्रह सौ लोगों लोग या शरणार्थी के रूप में भारत के चंफाई, Mizoram के चंफाई जिले में प्रवेश किए और इस संघर्ष के दौरान ये माना जा रहा है कि उनतालीस जुंटा सैनिक भी इनके साथ आ गए थे, जिनको बाद में वापस कर दिया गया। इस घटना के कारण ही ये पूरा टॉपिक चर्चा में आ जाता है। इसके पूरे संदर्भ को हम समझने का प्रयास करेंगे और इसके संदर्भ को समझने के लिए जरूरी है कि हम myanmar की स्थिति पर सामान्य तौर से प्रकाश डालें। Myanmar में जो संघर्ष चल रहा है वो एक नृजातीय संघर्ष है। Myanmar में लगभग 135 नृजातीय समूह हैं, जिनको राष्ट्रीय स्तर पर आठ बड़े नृजातीय समूहों में विभाजित किया जा सकता है और ये सबसे बड़े नृजातीय समूह है Bamar, Bamar ethnic group. Bamar ethnic group Myanmar की कुल संख्या का 68 परसेंट है। इसके अलावा सात एथनिक ग्रुप और हैं और इन सात एथनिक ग्रुप को हम जानते हैं रखाइन, चिन, कचिन, शान, कहा, करेन और मोन के नाम से। सात ये हुए और एक हुआ बामर। तो Myanmar में इस प्रकार से मुख्य तौर से आठ नृजातीय समूह हैं और इन नृजातीय समूहों का अब अपने अपने क्षेत्रों में स्वायत्तता की डिमांड है और स्वायत्तता की डिमांड के कारण ही आज़ादी के बाद इन डिमांड्स को सही तरह से समाहित न करने के कारण संघीय सरकार के साथ लगातार इनका एक संघर्ष चलता आ रहा है। हाल ही में ये संघर्ष खासतौर से फरवरी 2021 में तख्ता पलट के बाद बेहद ज़्यादा बढ़ गया है और वर्तमान की स्थिति यह है कि चीन राज्य की जिसकी हमले की हमने बात की कि तेरह नवंबर को 1500 लोग, 1500 शरणार्थी भारत के चंफाई जिले में आए Mizoram के, उस हमले से पहले तीन Myanmar के संगठनों द्वारा एक बड़ा हमला जुंटा के ऊपर किया गया और जुंटा के अलग-अलग क्षेत्रों को, अलग-अलग शिविरों को निशाना बनाया गया और उसके कई ठिकानों पर इस संगठनों ने कब्जा भी कर लिया। ये संगठन कौन से थे? एक संगठन का नाम है Myanmar National Democratic Alliance Army, दूसरा है तांग नेशनल लिबरेशन आर्मी और तीसरा है उत्तरी शान में, उत्तरी शान में अराकान आर्मी। उत्तरी शान ये एक प्रदेश पड़ता है, एक राज्य पड़ता है, ये उत्तरी शान प्रदेश है और ये दक्षिणी शान प्रदेश है। तो ये थ्री ब्रदरहुड अलायंस कहलाते हैं, जिन्होंने 27 अक्टूबर को जुंटा पर हमला किया था। 27 अक्टूबर पर हमला करने के कारण ही इसे ऑपरेशन 1027 कहा जाता है। 27 मतलब 27 और 10 का मतलब हुआ अक्टूबर का महीना, यानी 27 अक्टूबर, इसलिए इस ऑपरेशन का नाम हुआ 1027। और इस हमले के बाद ही चिन राज्य में ये हमले देखने को मिले हैं, क्योंकि खास तौर से जुंटा आर्मी ने चिन राज्य के संगठनों को, Chin National Army और चिन नेशनल फ्रंट को निशाना इसके अंतर्गत बनाया है। संयुक्त राष्ट्र के एक आंकड़े के अनुसार हाल में जो myanmar में संघर्ष चल रहा है, इसमें हाल ही के आंकड़े देखें तो 60,000 लोगों का विस्थापन केवल शान राज्य में हुआ है और देश में लगभग 2 लाख लोग विस्थापित हो चुके हैं। और जब से तख्ता पलट हुआ है, यानी फरवरी 2021 में तख्ता पलट के बाद लगभग 20 लाख लोग अपने ही देश में विस्थापित हो चुके हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर विस्थापित हो चुके हैं। इसलिए हमारे लिए ज़रूरी है कि myanmar के तख्ता पलट को हम ठीक तरह से समझें, जिसने myanmar को पूरी तरह से एक गृह युद्ध की स्थिति में पहुंचा दिया है। myanmar का तख्ता पलट जैसा कि आपको बताया गया फरवरी 2021 में हुआ और ये किसने किया? ये सेना के नेतृत्व वाले, सैन्य प्रभुत्व वाले एक स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल के द्वारा किया गया। इसका तर्क ये था कि नवंबर 2020 में जो चुनाव myanmar में हुए हैं, दरअसल इन चुनावों में बहुत बड़ी धांधली हुई है। इन चुनावों में नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, जो ओंग सान सू की की एक महत्वपूर्ण पार्टी है, ओंग सान सू की की ही नेतृत्व वाली पार्टी है, उसने एक भारी मतों से विजय हासिल की थी। उसके बाद नवंबर 2020 के चुनावों को जुंटा ने, Tatmadaw ने, जो जिसका प्रभुत्व था स्टेट एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल में, इन चुनावों में अनियमितता का आधार लेते हुए तख्ता पलट सरकार का वहां पर कर दिया। दरअसल वर्ष 2008 में जुंटा ने थोड़ा सा समझौता करते हुए लगातार वहां पर शासन चला आ रहा था और सिविलियन सरकार को ये कहा कि अब हम डेमोक्रेटिक सिस्टम की तरफ बढ़ेंगे, डेमोक्रेटिक सिस्टम की तरफ बढ़ने के अनुरूप कार्य करेंगे और उसके अंतर्गत ही 2008 में संविधान आया था और इस संविधान के अंतर्गत 25% सीटों को जो ऑलरेडी आर्म्ड फोर्सेस के लिए ही, जो ऑलरेडी आर्म्ड फोर्सेस में काम कर रहे थे, उनके लिए आरक्षित कर दिया गया। 25% सीटें एक तरह से मिलिट्री के लिए आरक्षित कर दी गई थी और बाकी सीटों पर चुनाव होना था। इन सीटों पर चुनाव सबसे पहले वर्ष 2010 में हुआ, जिसमें जुंटा के ही प्रभुत्व वाली एक Union Solidarity and Democratic Party ने विजय हासिल की थी, लेकिन 2015 के चुनाव में ओंग सान सू की के नेतृत्व वाली नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी ने इसमें बहुत बड़ी विजय हासिल की और लगभग 86% मत हासिल किए।
ओंग सान सू की ने कोई जो पद हासिल किया उसका नाम था counsellor of the Myanmar state, उनका ये पद था। लेकिन अब 2000 इस तख्ता पलट के बाद, यानी फरवरी 2021 में तख्ता पलट के बाद बहुत बड़े स्तर पर राष्ट्रव्यापी आंदोलन, राष्ट्रव्यापी प्रदर्शन हुए, आम प्रदर्शन हुए, आम लोगों ने जिसमें बड़ी भागीदारी की, हड़तालें हुई और इसी कारण से इसे बसंत क्रांति के नाम से जाना जाता है। इसके बाद क्या हुआ कि National League for Democracy party से जो जुड़े हुए व्यक्ति थे उन्होंने और कुछ अन्य नृजातीय समूहों के निर्वाचित प्रतिनिधियों ने मिलकर एक संगठन की स्थापना की, एक राजनीतिक निकाय की स्थापना की, जिसको हम पिदोंगशु लोतो लूतो के नाम से जानते हैं। ये एक राजनीतिक निकाय था जिसका नाम बर्मीज भाषा में राष्ट्रीय संसद है, राष्ट्रीय संसद। और इस राष्ट्रीय संसद ने अलग-अलग नागरिक समूहों, आम लोगों और नृजातीय समूहों के प्रतिनिधियों से मिलकर के एक नए संगठन का निर्माण किया, जिसको हम कहते हैं NUCC, National Union Consultative Council, National Unity, National Unity Consultative Council का गठन किया और इसने विभिन्न लोकतांत्रिक समर्थक ताकतों को एकजुट करने का प्रयास किया। ये एक महत्वपूर्ण मंच सिद्ध हुआ इसके अंतर्गत। National Union for Consultative Council ने एक संघीय लोकतांत्रिक चार्टर, फेडरल डेमोक्रेटिक चार्टर पर सहमति भी अभिव्यक्त की और इसी के अंतर्गत इसने भविष्य के लिए एक संविधान की मांग की और संविधान बनाने की मांग की और अप्रैल 2021 में इसके द्वारा एक नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट भी बनाई गई थी और उस राष्ट्रीय एकता सरकार के नेतृत्व में इसने एक और डिमांड की कि भविष्य के एक लोकतांत्रिक सिद्धांतों पर आधारित राजनीतिक रोड मैप को बनाया जाए, इसकी ये भी डिमांड आई। लेकिन ये जो फेडरल डेमोक्रेटिक चार्टर है ये मार्च 2022 में स्वीकार किया गया। इसका कारण क्या था? इसका कारण ये था कि मार्च 2022 में ही गैर बामर, जैसा कि अभी आपको बताया गया था कि बामर समुदाय की संख्या ही myanmar में 68% है, इसलिए गैर बामर समुदायों की जो समानता की डिमांड थी, सत्ता में एक समानता की हकदारी की जो डिमांड थी, उसको मार्च 2022 में जब फेडरल डेमोक्रेटिक चार्टर के अंतर्गत स्वीकार कर लिया गया, तभी इसका प्रकाशन मार्च 2022 में हो पाया। जुंटा द्वारा अलग-अलग संगठनों पर कार्रवाई की गई और हिंसात्मक कार्रवाई की गई। हिंसात्मक कार्रवाई करने के कारण ही नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट ने अपनी जो पीपल डिफेंस फोर्सेस थी इसकी घोषणा कर दी और पीपल डिफेंस फोर्सेस के अलावा जो भी नृजातीय समूहों के अलग-अलग संगठन हैं जो जुंटा के खिलाफ लड़ाई कर रहे हैं, उनको भी जुंटा के खिलाफ कार्रवाई करने का आह्वान इसने इसके अंतर्गत किया, जिससे जुंटा की कार्रवाई और ज़्यादा तीव्र होती चली गई।
नृजातीय संगठनों का ये जो पूरा इस पर प्रतिक्रिया नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट ने जो आह्वान किया जुंटा के खिलाफ लड़ने का, इस पर क्या प्रतिक्रिया रही, इस प्रतिक्रिया को भी जांच लेते हैं। लेकिन इस प्रतिक्रिया को जांचने से पहले थोड़ा सा इसका इतिहास भी जान लेते हैं। जैसा कि हमने बताया कि 1948 में myanmar ब्रिटिश शासन से मुक्त हुआ था और myanmar में लगभग 135 नृजातीय समूह हैं, जिनको मोटे तौर पर आठ बड़े राष्ट्रीय नृजातीय समूहों में विभाजित किया जा सकता है। स्वायत्तता के बाद अलग अलग नृजातीय समूह संघीय सरकार के साथ स्वायत्तता की डिमांड कर रहे थे संघीय सरकार के पैरेलल। लेकिन उन्नीस सौ बासठ में myanmar की सत्ता पर सैन्य कब्जा हो गया और सेना नियंत्रित संरचना स्थापित की गई। सेना ने लगातार शासन का केंद्रीकरण किया, जिसमें अलग अलग क्षेत्रों में बसे अलग अलग नृजातीय समूहों को पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया, जिससे ये जो संघर्ष है ये और ज़्यादा इंटेंस होता चला गया, सघन होता चला गया। इसके कारण उनके नृजातीय सशस्त्र समूहों का संघर्ष जुंटा आर्मी से, उन आर्मी से Tatmadaw से बढ़ता चला गया और इस संघर्ष में इन नृजातीय समूहों ने छोटे छोटे स्तर पर एक स्वायत्तता की स्थिति भी प्राप्त की, यानी स्वायत्त एनक्लेव स्थापित हुए। समय के साथ जब ये महसूस किया गया कि सभी संगठनों के साथ संघर्ष नहीं किया जा सकता, तो जुंटा आर्मी ने अलग अलग समूहों के साथ युद्ध विराम समझौते भी किए और उन्हें सीमित स्तर पर स्वायत्तता भी इसके अंतर्गत प्रदान की गई। लेकिन हाल ही में जिस प्रकार से संघर्ष बढ़ा और नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट ने पीपल डिफेंस फोर्सेस और अलग अलग नृजातीय समूहों को जुंटा के खिलाफ जुंटा के खिलाफ कार्रवाई करने का जो आदेश दिया, क्योंकि तख्ता पलट फरवरी 2021 के तख्ता पलट के बाद स्थितियां इस प्रकार से बन गई हैं, तो उस में अलग अलग संगठनों की, अलग अलग नृजातीय समूहों की जो प्रतिक्रिया है वो अलग अलग रही है। जैसे एक नृजातीय संगठन है, इसको कहते हैं Karen National Union. Karen National Union का अपना एक अलग प्रतिक्रिया है। काने इसमें चार संगठन हैं, जिसमें चार संगठनों की महत्वपूर्ण रूप से प्रतिक्रिया को हम देख रहे हैं। कारेन नेशनल यूनियन, इसके साथ ही Kachin Independence Organisation, Chin National Front और करेनी नेशनल प्रोग्रेसिव पार्टी। इन संगठनों ने ये कहा कि हम इस प्रकार के national union government, national unity government के आह्वान का समर्थन करते हैं और जुंटा के साथ खिलाफ लड़ाई का भी समर्थन करते हैं, पीपल्स डेमोक्रेटिक फोर्सेस का। लेकिन इन्होंने नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट के नेतृत्व में एक संघीय सेना के निर्माण और उसकी कमांड में रहने से इनकार कर दिया। इस डिमांड को इन्होंने खारिज कर दिया।
न, और जो अलग अलग संगठनों ने जुंटा के खिलाफ लड़ाई की, इस नृजातीय सशस्त्र संगठनों के खिलाफ जुंटा के द्वारा जो प्यूनिटिव एक्शन लिया गया, जो दंडात्मक कार्रवाई की गई, ये अक्टूबर 2021 में की गई। और जब ये अक्टूबर 2021 में उन्होंने अलग अलग संगठनों के खिलाफ कार्रवाई की तो सबसे पहले चिन राज्य के संगठनों के खिलाफ कार्रवाई की गई। चिन राज्यों का अभी हमने बताया था कि किस प्रकार से जो चिन राज्य है, आप देखिए ये mizoram से इसकी सीमा लगती है और इसी के कारण जब इन संगठनों पर कार्रवाई की गई तो बड़े स्तर पर भारत के mizoram और मणिपुर राज्य में लोगों का आगमन हुआ। और ये भी एक कारण है कि जो हाल ही में आप देख रहे हैं कि मणिपुर राज्य में जो मैतेई समुदाय, जो मेजोरिटी मैतई मैतेई समुदाय और मिजो और जो दूसरा कुकी जो समुदाय, कुकी जो समुदाय है, इनके बीच जो संघर्ष है, इस संघर्ष में एक कारण ये भी है। साथ ही जो mizoram में इन चिन समुदाय के लोगों का एक शरणार्थी आ रहे हैं, मिजो समुदाय के लोग चिन समुदाय के लोगों को नृजातीय भाई के रूप में मानते हैं। केंद्र सरकार द्वारा mizoram सरकार को ये निर्देश दिया गया था कि वो किसी भी प्रकार से शरणार्थियों को मदद न पहुंचाए और शरणार्थी शिविर स्थापित न करे। लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि मिजो लोग चिन समुदाय के लोगों को भाई मानते हैं, इसके कारण ही उन्होंने केंद्र सरकार के इस निर्णय को, केंद्र सरकार के इस निर्देश की अवहेलना की। यही सबसे प्रमुख कारण है कि ये शरणार्थियों की जो समस्या है myanmar myanmar से भारत में घुसपैठ ये लगातार बढ़ रही है। तख्ता जुंटा पर इस पूरे विद्रोह का क्या प्रभाव पड़ा है? सबसे पहली बात तो ये देखिए कि तख्ता पलट के बाद विद्रोही ताकतों का एक बड़ा समेकन हुआ है। कई संगठन आपस में जुंटा के खिलाफ एकजुट हुए हैं और जुंटा के खिलाफ जो लड़ाई है वो बहुमोर्चा लड़ाई हो गई। अलग अलग क्षेत्रों में जुंटा के खिलाफ लड़े, लड़ाई लड़ी जा रही है और इसलिए जुंटा को इस संगठन, इस लड़ाई को मैनेज करना, इसका प्रबंधन करना बेहद मुश्किल हो गया है, क्योंकि गृह युद्ध बहुमोर्चे की लड़ाई में तब्दील हो रहा है। हालाँकि जुंटा ने ये कहा है कि वो इन सभी संगठनों पर कार्रवाई करेगा। अलग अलग देशों की, खासतौर से चीन की इस पर क्या प्रतिक्रिया है, आप जानते हैं कि चीन एक myanmar का एक सहयोगी देश माना जाता है, सबसे करीबी देश माना जाता है, खासतौर से myanmar की आर्मी के साथ करीबी संबंधों के कारण चीन ने सार्वजनिक रूप से कहा है कि वो इस तरह के संघर्षों का समर्थन नहीं करता। सार्वजनिक रूप से उसकी ये प्रतिक्रिया रही है, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि जो उत्तरी myanmar का क्षेत्र है वो चीन के साथ लगता, उसकी सीमा लगती है और ये भी माना जाता है, कई एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि वहाँ पर नृजातीय, कई नृजातीय समूहों द्वारा जो संगठन, विद्रोही संगठन बनाए गए हैं, उनके साथ चीन के किसी न किसी प्रकार के संबंध है। चीन उन पर लेवरेज रखता है, एक अधिकार भी रखता है। आसियान देशों के इस पर अलग अलग प्रतिक्रिया है। एक तख्ता पलट और लोकतंत्र लोकतंत्र समर्थक ताकतों के बीच एक भेदभाव की स्थिति है। भारत की प्रतिक्रिया यह है कि भारत ने किस, ये कहा है कि वो myanmar में किसी भी प्रकार के लोकतांत्रिक विकास की प्रक्रिया का ही समर्थन करता है और किसी भी पर्टिकुलर संगठन का सार्वजनिक रूप से समर्थन करने से भारत इसमें बचा है। अंत में इससे संबंधित एक प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न क्या है? myanmar के चिन राज्य की सीमा भारत की किस राज्य से मिलती है? आपके ऑप्शंस हैं अरुणाचल प्रदेश, असम, mizoram और मेघालय। इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।